हेलो दोस्तों, the organic farmer YouTube channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपका परिचय करवाने वाले हैं एक नए फल से, जो शायद आप में से बहुत से लोग जिसके बारे में नहीं जानते होंगे। और इस फल का नाम है फालसा। फालसा सामान्यतः गर्म क्षेत्र में पाया जाता है। गर्म क्षेत्र का एक फल होता है जो गर्मी की सीज़न में फल देता है, मई जून के महीने में। और आप देख सकते हैं कि इस तरीके की इसकी लीव्स होती हैं और इस पर ऐसे फल लगते हैं। देख सकते हैं आप कितनी बहुतायत में, कितनी ज़्यादा मात्रा में इसके फल लगे हुए हैं। पूरा फलों से लदा हुआ है ये पौधा और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये फल होता है और बहुत ज़्यादा पौष्टिक फल होता है। ये आपके डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में इसमें बहुत ज़्यादा काम आता है। डॉक्टर्स इसको रिकमेंड करते हैं। और नॉर्मली ये बाज़ार में आपको दिल्ली जैसी मंडी में आपको सामान्यतः हर जगह पे नहीं मिलता है, लेकिन दिल्ली जैसी मंडी में आपको सौ रुपये से लेके दो सौ रुपये के जी के तक आसानी से उपलब्ध हो जाता है। दोस्तों, ये कच्चा जब होता है, पूर्णतः पक्का नहीं होता है, पकने के बाद इसका एक लाल लाल रेड रेड कलर आना स्टार्ट हो जाता है और एक जामुन की तरह कलर लेना स्टार्ट कर देता है। लेकिन जब ये पूरा पका हुआ नहीं होता तब भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। खट्टा मीठा जो इसका टेस्ट होता है बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। लोग इसका गर्मी के समय में जूस बना के इसको पीना पसंद करते हैं। और आप देख सकते हैं इस पौधे पे कितने ज़्यादा फल लगे हुए हैं। ये पूरा पौधा है वो फल से लदा हुआ है। ये हमने सिर्फ हम गंगानगर से, राजस्थान के गंगानगर ज़िले से इसका ये पेड़ लेके आए थे। उधर काफ़ी होती है। उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो आगरा की साइड में बहुत ज़्यादा इसकी खेती होती है। तो दिल्ली के मंडी में आसानी से मिल जाता है। देख सकते हैं दोस्तों कितनी ज़्यादा मात्रा में इस पौधे पे फल लगे हुए हैं। और इस पौधे की क्या होता है, ये लगभग सात से आठ फीट की हाइट का एक पौधा होता है। और इसमें हम दिसंबर जनवरी के महीने में इसकी कटिंग करके छोड़ देते हैं और दो फीट तक, डेढ़ फीट तक की इसकी कटिंग हो जाती है। और उसके बाद ये पौधा है ऊपर से ग्रोथ लेना स्टार्ट करता है और उसके बाद इसके ऊपर फल लगते हैं। आप देख सकते हैं ये हमने जैसे कटिंग की हुई थी, इसके बाद ये नई ब्रांचेज आई हैं और इस पर इतने सारे फल लगे हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छी मात्रा में इस पर फल लगे हुए हैं और कितना अच्छा खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। कभी आपको मौका मिले दिल्ली के मंडी में जाने का, दिल्ली के बाज़ार में आपको मिल जाएगा, या फिर आप पंजाब या राजस्थान के गंगानगर हनुमानगढ़ साइड में हो तो वहाँ इजीली आपको अवेलेबल हो जाता है। देखिए दोस्तों, अगर आप इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल से जानकारी लेना चाहते हैं, कैसे होता है, क्या होता है, तो अपना कमेंट करके हमें बताइए। हम इस पे पूरा एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।